तो यहाँ आप देख सकते हो मेरा जो भी शॉर्ट्स चैनल है जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइबर बढ़ रहे हैं, उसमें मैंने अपने लॉन्ग चैनल को ऐड करके रखा है। दोस्तों इससे क्या होता है, जो भी मेरी शॉर्ट्स से ऑडियंस बढ़ रही है वो कहीं ना कहीं मेरी चैनल को भी चेक करती होंगी, तो वहाँ से भी मुझे थोड़े बहुत सब्सक्राइबर मेरी ये लॉन्ग चैनल पर मिल जाते हैं। तो दोस्तों इसी तरह से आप भी अपनी कोई मेन चैनल पर अदर चैनल को ऐड करके उसके भी सब्सक्राइबर साथ में बढ़ा सकते हो। तो वो ऐड कैसे करना है वो आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ, तो वीडियो में एंड तक बने रहना और वीडियो अच्छी लगे तो लास्ट में चैनल को भी सब्सक्राइब करते जाना। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों उसके लिए सबसे पहले आपको गूगल पे आना है। गूगल पे आने के बाद आपको सर्च करना है YouTube studio. YouTube studio search करने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा, जिसमें से आपको साइन इन एंड लॉगिन वाला भी ऑप्शन मिलेगा। सिंपली आपको दोनों में से कोई भी वेबसाइट पे क्लिक कर सकते हो, आपका जो भी YouTube studio होगा वो डेस्कटॉप मोड पे ओपन हो जाएगा। तो इसी तरह से आप अपने YouTube studio को डेस्कटॉप मोड पे भी ओपन कर सकते हो। तो डेस्कटॉप मोड पे ओपन करने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ लेफ्ट साइड में आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे, जिसमें से आपको लास्ट से दूसरा नंबर का ऑप्शन होगा, जिस जो कस्टमाइज का है उस पर सिंपली आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। दोस्तों उसमें से आपको नीचे स्क्रॉल करना है। उसके बाद आपको ऐड सेक्शन वाला एक ऑप्शन मिलेगा, कुछ इस तरह का देख सकते हो। तो सिंपली उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको फिर से बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे, उसमें से आपको लास्ट में एक फीचर चैनल वाला एक ऑप्शन मिलेगा, सिंपली उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको ऊपर टाइटल मांगेगा, मतलब कि आप ऑडियंस को किस तरह से अपने चैनल को दिखाना चाहते हो वो आपको टाइटल डालना है। तो आप इसी तरह से कुछ डाल सकते हो कि my short channel, my main channel, my long channel, कुछ इस तरह से आप टाइटल डाल सकते हो। उसके बाद आपको नीचे एक सर्च वाला ऑप्शन मिलेगा, सिंपली उस पर क्लिक करना है। उसके बाद जो भी आपके चैनल का नेम होगा वो आपको यहाँ लिखना है। उसके बाद जो भी आपके नेम से जितने भी चैनल होंगे वो सारे यहाँ आपको शो कर देंगे। उसके बाद आप जितने भी अपने चैनल, जो भी आपके चैनल है वो यहाँ ऐड कर सकते हो, जितने चाहे उतने ऐड कर सकते हो, एक दो तीन चार दस बारह जितने भी आपके चैनल हैं वो यहाँ ऐड कर सकते हो। सिंपली आपको यहाँ टिक मार्क कर देना है, कुछ इस तरह का आपको बॉक्स मिलेगा, सिंपली उस पर आपको टिक कर देना है, जिससे आपका चैनल ऐड हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको सेव भी करना होगा, तो लास्ट में नीचे आपको कुछ इस तरह से सेव वाला ऑप्शन मिलेगा। उसके बाद आपको ऊपर एक पब्लिश वाला ऑप्शन मिलेगा, वो भी आपको क्लिक कर देना है, जिससे आपका जो भी जितने भी चैनल आपने सेलेक्ट किए हैं सारे के सारे आपके जो भी आपका चैनल होगा उसमें दिखने लगेंगे। तो इसी तरह से आप अपने अदर चैनल को अपनी मेन चैनल पे ऐड करके उसके भी सब्सक्राइबर बढ़ा सकते हो। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो जाते जाते लाइक और सब्सक्राइब भी करते जाना, ऐसी ही वीडियो आपको आगे भी मिलती रहेगी।